मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आप लोग में से बहुत सारे बच्चे का कमेंट आ रहा है और मैसेजेज आ रहे हैं कि neet 2021 का रिजल्ट कब तक एक्सपेक्टेड है और क्या सिर्फ उन्हीं बच्चे का आने वाला है रिजल्ट जिनका फेज टू रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हुआ था, जिनका फेज टू रजिस्ट्रेशन कंप्लीट नहीं हुआ उनका रिजल्ट नहीं आएगा। और ये सिर्फ और सिर्फ मेल आईडी पे आने वाला है, जैसा कि ओएमआर कॉपी का स्कैन कॉपी आया था, या वेबसाइट पे डायरेक्ट अवेलेबल होगा। देखो, कल रात को जो भी nta के साइड से प्रोसेस था वो सारा फिनिश हो चुका है 17 को। तो आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हो कि एक से दो दिन में जो भी बच्चे चैलेंज किए हैं या जो प्रोसेस रह गया है ये सब कुछ कंप्लीट करके 20 के अप्रॉक्स रिजल्ट आ जाना चाहिए। एग्जैक्ट डेट रिजल्ट का किसी को नहीं पता है, वो चाहे आप इस चैनल पे देखोगे या किसी और चैनल पे देखोगे। हो सकता है कि 20 को रात में आ जाए, हो सकता है 20 को दिन में आ जाए, हो सकता है 19 को ही रिलीज कर दिया जाए। मतलब आज से या आज के बाद कभी भी किसी भी क्षण आपका रिजल्ट आ सकता है। ऐसा कभी नहीं होगा कि पहले आपको nta के साइड से नोटिफिकेशन आएगा कि आज रिजल्ट आने वाला है और फिर डायरेक्ट रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। नेक्स्ट थिंग, क्या ये सिर्फ ईमेल आईडी पे आएगा? तो मेरे बच्चे ईमेल आईडी पे नहीं आके डायरेक्ट वेबसाइट पे ये अवेलेबल होगा, क्योंकि स्कैन कॉपी के टाइम देखे थे ईमेल आईडी पे आते टाइम कितना पजल हुए थे हम लोग। तो nta को भी ये मालूम पड़ चुका है कि ये ईमेल आईडी वाला प्रोसेस बहुत ही लेंदी हो गया था, तो डायरेक्ट वेबसाइट पे अवेलेबल होगा आपका रिजल्ट। नेक्स्ट थिंग, क्या जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं किया या गलत हो गया उनका रिजल्ट नहीं आएगा? हो सकता है आपका रिजल्ट ना भी आए और हो सकता है आपका रिजल्ट आ भी जाए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे जिन्होंने फेज टू का रजिस्ट्रेशन नहीं किया था लेकिन फिर भी उनका scan copy of OMR sheet उनके मेल आईडी पे आ गया, क्योंकि उन्होंने मेल आईडी स्टार्टिंग में फिल किया था फर्स्ट एप्लीकेशन फेज वन के टाइम। तो मेरे बच्चे घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इस पर्पज़ से किए थे कि आपका रिजल्ट नहीं आना चाहिए, आपने फेज टू का रजिस्ट्रेशन नहीं किया था और फिर भी आपका रिजल्ट आ जाता है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। और कई बच्चे गलती कर दिए होंगे, कुछ मिस्टेक कर दिए होंगे, फिर भी आपका रिजल्ट आउट होगा, वेबसाइट पे आने वाला है आपका रिजल्ट। मेन फेज टू का जो काम है वो काउंसलिंग के टाइम होता है, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके मन में और भी कोई कन्फ्यूजन हो और भी कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।